देखो, तो सबसे पहले हम लोगा आज करेंगे various errors in Excel, ठीक है? These are few errors, जो मैंने लिखा है, जो common errors है, जो होते हैं, ठीक है? Error, समझना is important, क्यों? क्योंकि अगर, suppose कहीं पे भी value error आ गया, तो क्यों हारे वो value error हम लोगों को पता हो रहा चाहे, राइट? तो देखो, पहला error is division by 0, divided by 0 ये कब होगा? जबी हम लोग कोई भी number को blank cell से divide करें, blank cells mean 0, right? तो blank cell से divide करें, तब 0 आएगा, right? या फिस 0 से ही divide करें, कोई cell में 0 number है, उससे divide करें, तो ये वाला error आते हैं, ठीक है? अब next is num error, num error क्यों होते है? invalid argument, invalid argument, as in log of minus 1, log of negative numbers is not possible, तो इसमें error आएगा, square root of negative numbers is not possible, तो इसमें error आएगा, ठीक है? तो जबी हम लोग कोई भी argument गलत देते हैं, तो num error आते हैं, clear है? next is value error, which is meaningless calculation, meaningless calculation विलब January plus 2020, कोई meaning में इस calculation का, कोई भी text plus number करी नहीं सकते हैं हम लोग हो चीज़, ठीक है? तो value error आते हैं, na not applicable ये का बात है? suppose हम लोग अभी सीखेंगे, we look up, तो हम लोग, याद करो हम लोग कर रहे थे, if function में, that cell is equal to pencil, right? अगर pencil कोई word होता ही नहीं मेरे पूरे column में, suppose pencil होता ही नहीं, तो na आता, clear है? अगर pencil होता ही नहीं, तो हम लोग अभी करेंगे, we look up, दिखो, February का spelling गलत है, तो यहाँ पर maybe ये वाला argument exist ही नहीं करता है, उस particular column में तो na आएगा, ठीक है? next is reference error, invalid cell reference, मतलब कि suppose हम लोग ऐसा कोई cell का reference दे रहे है, maybe हम लोग क्या कर रहे है, हम लोग text को, text plus number, तो text वाला जो cell है, that is invalid cell reference, ठीक है? तो ऐसा कुछ है, तो reference error आते है, जबी भी कोई भी cell referencing तुम लोग का गलत होता है, उसमें, null error का बात है, when you specify intersection of two ranges that don't intersect, यह हम लोग अभी index function में समझ आएगा तुम लोग को, basically null error क्या होगा, जब हम लोग का, हम लोग में भी two cell ranges बता रहे हैं, और वो intersect होना चाहिए था, पर हो नहीं रहा, तो null error आते है, ठीक है? यह दोनों हम लोग वापस लिखेंगे, एक बार null error हो रहने, जब हम लोग VLOOKUP और index function करेंगे, name error का बात है, excel doesn't recognize the text in the formula, तो suppose हमनों pencil लिखे, उसको हमनों quotations में लिखते है, right? quotations में नहीं लिखोगे तो name error आएगा, clear है? तो अब देखो यह वाला hashtag, यह hashtag का बात है? जब size तो बहुत जन confused हो जाते हैं, अभी तक in fact यह वाला queries आते हैं मेरे पास, बोलने के बाद भी class में अभी भी भी बहुत जन पूछते हैं, कि यह हम लोग का hashtag है, कुछ गलत है, मैं बहुत ही कुछ गलत नहीं है, तुम लोग को cell का size बढ़ा करने है, फित increase करने है, okay, so these are the basic errors, जो है, ठीक है, अब next हम लोग आते हैं, पहले हम लोग कुछ basics function सीखेंगे, आज और, these functions are very, like VLOOKUP, सबसे जादा use होता है, अगर Excel आपको आते है, तो maybe आपसे पूछ सकते है question की VLOOKUP कैसी use करते है, क्यों use करते है, ठीक है, तो यह question आपसे पूछा जाते है, तो सबसे पहले तो VLOOKUP use करते क्यों है, suppose मुझे, यहां भी बहुत छोटा सा table है, तो अगर मैं पूछू, suppose कि किसको 72 मिला था English में, तो आप simply बोल दो कि साक्षी को मिला था, पर अगर बहुत बढ़ा data है, तो आप कैसे बताओगे किसको कितना marks मिला है, ठीक है, तो इसलिए हम लोग क्या करते है, VLOOKUP use करते है, विच मीन्स वर्टिकल लुकप, VLOOKUP मनला वर्टिकल लुकप, कॉलम वाइज, वर्टिकली हम लोग देखते है कि कौन से किसको, कौन सा सेल किसको, किसके कॉर्रिस्पॉंडिंग में है, clear है, अब हम लोग धीरे करेंगे, तब समझ में आएगा, सपोज मैं लिख रही हूँ, सब्जेप्ट में, माथ, और नेम, सपोज मैं दे रही हूँ, आयूश, या फिर ले लेते है, अनुश, clear है, अब VLOOKUP use करते है, सपोज मुझे एक स्टैक करने है, सबसे वहले तो VLOOKUP का मेनिंग देखो, क्या लिखा हूँ है, looks for a value in the leftmost column of a table and then returns a value in the same row from a column you specified, basically क्या होगा, कि ये इसमें सबसे leftmost column ये वाला हुआ table का, सबसे leftmost column में से वो value search करेगा, आयूश, मैंने अनुश राले क्या, तो suppose मुझे अनुश का math का marks चाहिए, right, तो वो इस वाले column में, सबसे left वाले column में ये मेरा lookup value है, वो इसको ढूड़ेगा इस particular column में अनुश को, उसको कहां मिला अगर हम लोग ये पूरा table ले रहे हैं, this is which row, one, two, three, four, fourth row, fourth row में अनुश को ढूड़ा, ठीक है, और उसके corresponding मुझे उसका math का marks दे देगा, math का marks इस पूरे table में कौन सा column है, column number two है, तो मुझे कहां से value extract करने है, column number two से value extract करने है, lookup value is, जहां पर वो ढूड़ रहा है, row number निकाल रहा है और उसके corresponding math का marks extract कर रहा है, clear है, तो देखो, we lookup, सबसे पहला हो गया lookup value, lookup value मेरा name है, वो कहां से ढूड़ेगा, leftmost column में से ढूड़ेगा, next table r a, table r a मितलब ये पूरा table मुझे specify करना पड़ेगा, अब हम लोग सीखेंगे, जरूरी नहीं कि ये पूरा table है, हम यहां से भी अपना table start कर सकते है, हम अपना table यहां से भी start कर सकते है, depending on my data, depending on what calculation I want to do, ठीक है, यह हो गया, column index number मतलब कि कौन से column से मुझे value extract करना है, कौन से column से, second column से, तो two लिखेंगे, ठीक है, और फिर हम बताएंगे की range look up, as in I want a true value, approximate value और exact value, मुझे exact value चाहिए, कभी भी true मत करना, true से क्या होते है, approximate match आते है, suppose Anush की बगर में आयूश का marks आ जाएगा, हो सकते है, because it is an approximate match, तो मुझे exact match चाहिए, उसके लिए मैं false लिखोंगी, हमेशा false है, true is in caps lock, ठीक है, यह मैंने close किया, क्या आया, 67, clear है, कैसे की है हमने, अभी तुम लोग करो, खुद से, we look up, फिर इसका हम लोग disadvantage देखेंगे, क्यों बहुत है, तो पहले है, है, अभी याजू, और भी तुम लोग बपको टुम है, ऱंभी दुम है, क्यों है, बहुत हूजा, य्य दॉत करोन चाहिए, यैयास aura कॉर्जार, पहले है, क्यूप्से, हुम है, रूलोग करने लोग Contазा हुआ? आया अंसर? डबल क्लिक करना पड़ेगा, एक क्लिक से नहीं होता, और अगर टाइप करना है, तो टाइप भी कर सकते हुआ. आया VLOOKUP का अंसर? यह हमने VLOOKUP किया. अब इसका disadvantage क्या है? क्या लिखावा था? कि it looks the value from the leftmost column. तो suppose मेरा name वाला column, math वाले column के right में होता, इसका क्या मतलब है, जहां से मुझे value extract करना है? मुझे कहां से value extract करना है? इससे? और कहां से value देखना है? यहां से देखना है. तो suppose मेरा lookup value वाला column है, वो मेरे जहां से value extract करना है, उसके right में होता, तो VLOOKUP हम लोग use नहीं कर सकते थे. VLOOKUP हमेशा use होता है, जबी भी हम लोग का lookup value वाला column है, this is the lookup value वाला column, वो हमेशा leftmost होना चाहिए table के. table का leftmost, अब यह भी हो सकता था, यह भी हो सकता था, देखो, कि मेरा math इधर होता, name इधर होता, and suppose इधर कोईक और column होता है और हम लोग table आ रहे यहां से start करते, तो भी नहीं होता, table जो select कर रहे हो, उसका leftmost column should represent the lookup value वाला column, तभी हम लोग VLOOKUP use कर सकते हैं, तो यह सबसे बड़ा disadvantage है, अगर आपसे पूछे, कि what is the disadvantage of VLOOKUP, तो आपरो बोलोगे कि हम लोगा जो lookup वाली वाला column है, should be the leftmost in the table you have selected, clear है है, हां, बीच में नहीं एकदम leftmost होना चाहिए, मेरे पूरे table का leftmost should be the VLOOKUP वाला column, clear है, clear है अभी यह चीज, चीक है, तो यह हम लोगा disadvantage था VLOOKUP का, इसको कैसे overcome करते है, index और match function से, उसके पहले एक छोटा बहुत interesting चीज सीखेंगे हम लोग, यह मैंने अनुष जो यहां बनाये है, suppose I want to create a drop-down list, जिसमेंसे कोई भी नाम मैं select करूँ, suppose मैं select करूँ Ria, तो Ria का marks आजाए, suppose मैं select करूँ Meeta, तो Meeta का marks आजाए, you get data validation, फिर यहां देखना, देख रहे है कि आप लोको, suppose यहां पे any value है, हम लोग सीखेंगे भी data validation और deep में, suppose मुझे list create करना था, of all the names यहां पे, एक drop-down list, ठीक है, यहां तुम लोग ने कभी notice कियोगा, तुम लोग ने कभी नोटिस कियोगा, तुम लोग फिल करते हो है, यह सब कुछ करते हो, तो एक drop-down list आते है, उसमें से you select male, female या वैसे करके, same we are going to create है हाँ ठीक है, तो हम क्या की data validation, settings, allow list, list किया हमने allow, source मतलब कि कहां से मुझे, मेरा list का जो names है, उसमें क्या होना चाहिए, वो select करने है, तो मैं इसपे click करूँगी, these are the values which I want, ठीक है, वापस इसपे click किया, okay, and see, drop down आ गया, अब मैं रिया select करूँगी, तो marks 88 हो गया, क्यों marks 88 हुआ, because अब वो रिया को ढूंड रहा है, इस particular column में, उसका number क्या है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 वाले row में से, 88 extract करके हम लोग को दे रहा है, clear हुआ, अब try करो, data tab, data validation, data tab, data validation, आया, लिस्ट क्रिएट करना और सोर्स सेलेक्ट करना चेंज करकर की देखलो अंसर्स माच हो रहे हैं की नहीं ठीक है जैसे वी लुक अप है वैसे ही एच लुक अप है एच लुक अप मतलब होरिजॉन्टिल लुक अब आब सुपोस्ये जो मेरा टेबल है यह पूरा उल्टा हुता उल्टा होता है यहां पर नेम माथ,मार्थ,मार्क, इंङलिश नियुवल पूरा उल्टा होता सब चीपारी asia हैं कैसे सीखेंगे? हम लोग यह कितना रोज है कितना कॉलम्स है तो अब उल्टा करने से, क्यों हो जाएगा, seven columns और five rows पूरा उल्टा हो जाएगा, transpose हो जाएगा. तो देखो, one, two, three, four, five rows and two, three, four, five, six, seven. इब चेक करो, seven हो रहा है. नहीं, six होआ. तो, two, three, four, five, six, seven. अब होआ, ठीक है? अब क्या करेंगे? देखो, यह पूरा select कर लिया. पहले पूरा select कर लो, फिर formula tab में जाओ, type करो, transpose. अब जिस array को transpose करने है, उसको पूरे को select करो. अब सबसे important step, this is a matrix function. हम लोग और भी matrix function सिखेंगे आगे. transpose is a matrix function. Why a matrix function? Because हम लोग एक पूरे table को लेके deal कर रहे हैं साथ में. So this is a matrix function. तो matrix function को जभी भी execute करना होता है, हम लोग सिफ enter press नहीं करते हैं. हम लोग control, shift, enter press करते हैं. and see, क्या आगया? clear है? control, shift, enter. सबसे वहले जितना भी output चाहिए, पूरे को select करो. फिर यहां पर type and देखो, क्या आगया यहां पर? curly brackets आगये. This represents that you have inputted a matrix function. अब यहां पर एक बात याद रखना, अगर आप लोग कोई भी एक particular cell value change करना चाहो, तो error आएगा. Why? Because यह पूरा is a matrix function, पूरा साथ में ले रख्यों है. So you can't change any particular value from this table. clear है? Try करो, transpose करने का. See, यहां पर अगर हम लोग प्रिया का age कर देते हैं, 20. ठीक है? तो प्रिया का age change होग है 20. ठीक है? So it's all related. Change कर सकते हैं. Next class से copy लेके आना है. ठीक है? And अभी तक जितना भी किये, try करो, recollect करने का and सारा functions लिखते जो. क्योंकि आप लोग कोई आड नहीं रहेगा फिर. And at least अगर कभी excel file खो भी गया, so you'll have your notes with yourself. So next class में, make sure you get a copy. And उस copy में अभी तक जितना भी हमने किया है, try करो, recollect करने का and write all the functions and बगर में खाली उसका एक-line का use. वी look-up का specially सबकुष लिखके आना, ठीक है कि कैसे उसकरते है and what are the disadvantages of it. क्योंकि आपको याद नहीं रहेगा कि क्या ऐसे use कर रहे हैं. Ctrl-Shift-Enter. आया? इसको color कर दो, headings को. आया? ठीक है? clear है? अब हम लोग edge look-up करेंगे. horizontal look-up. vertical look-up क्या था? जब हम लोग column-wise search करेंगे अपने values को. अब हम लोग row-wise search करेंगे अपने values को. ठीक है? तो row-wise search करने के लिए, देखो यहाँ पे, suppose मुझे अब चाहिए आयूश का math का marks. तो हम लोग कैसे ढूनेंगे? row-wise जाहेंगे? सबसे पहले तो इस particular row में, यह अगर मेरा पूरा table है, मुझे आयूश का math का marks रहे है. तो इस row में, आयूश कौन से column में आ रहे है? second column में. फिर math का marks कहां से extract करने है? second column से. तो उसका यह वाला particular value extract हो जाएगा. जिससे V look-up में column-wise जाते हो, clear है? तो उसके पहले हम लोग यहाँ पर, suppose लिख लेते हैं, again we'll create a drop-down list, यहां सबसे वहले हम लिख लेते हैं, Priya. Priya लिख लो. Priya लिख लो. पहले देख लिख लिए, H look-up. Look-up value क्या है हमारा? अचा, H look-up कभी पढ़ो. Looks for a value in the top row of the table. जैसे उसमें leftmost था, H look-up में should be the topmost. ठीक है? Of the values and returns the value in the same column of the table. After row you specify. तो अगर यह वाला मेरा column है, 3rd column, 3rd column का 2nd row से value extract करने है. तो कैसे करेंगे? H look-up. Look-up value Priya है. Table आरी ही पूरा है. Row index number मतलब कौन से row से हमनों को values extract करने है. कौन से row से करने है? 2, 2nd column से करने है. वापस हमनों क्या देंगे? False. Clear है? Close किया, Enter किया, I got 76. Again यहाँ पर Priya के जगव पर एक list create करके check करो, की values change हो रहें की नहीं. देखो, values change हो रहेंगे. ठीक है? Try करूँ. करोसे ही उत दिएों करेंगेर itself. मैंेशने की जते हैं ठीक है, आया, वेरी गूड, ठीक है, अब यह हम लोग कर लिए, एच लुकप, इसका भी क्या सबसे वड़ा डिसद्वांटेज है, कि अब एक चीज का और बात ध्यान रखना, सबसे यहां वी लुकप में हमने क्या क्या साक्षी लिख यहां पर, अब सबसे में दूसरे कॉलम में आयूश लिखती, फिर यहां प्रिया लिखती, यह कभ यूज होते है, वी लुकप का यूज क्या है, अब सबसे दो डपाट्मेंट है कमपनी में, एक मेरा डपाट्मेंट है, फिर लोग्स यह कितने क्लेंच आ रहे हैं, इंशॉरांस कंपनी में ऐघला थे, ओंद आधे, करेंशौरांस में दील करें, तो थिर गार्था तो एक्सेटरन होता है यहां कुछ हूआ दामेंच, त I am the claims department, मैं claims collect करते हूं, मेरे पास claims आते हैं, तो मैं policy holder का name नहीं यूज करते हूं, मैं एक registration number यूज करते हूं, ठीक है? अब suppose Jasmine दूसरे group में है, दूसरे team में है, वो उसका team deals with the settlement of the claim, ठीक है? अब उसका जो पूरा table है, जो लोग बनाते हैं table data collection का, वो थोड़ा different है मेरे table से, पर हम लोग दुनों में एक चीज़ common है, that is the registration number, ठीक है? तो हम लोग दुनों एक ही registration number follow करते हूं, तो अब उससे पता कैसे चले, उससे name extract करना है, suppose यहां पर मेरा registration numbers है, and यहां पर corresponding names of the policy holder है, मेरे पास names नहीं होते हैं, मेरे पास खाली registration number होते हैं, उससे extract करने की names क्या है policy holder के, तो वो क्या करेगी? वो मेरा data लेके, मेरे data के according, जो registration number है, उसके corresponding वो क्या extract करेगी? उसका names extract कर लेगी? ठीक है? तो यह generally यह जो list वाला चीज है, यह तब काम आते हैं, जब बहुत जादा values होते हैं, तो हम क्या करते हैं? ऐसा होते है कुछ, हम लोग इक पूरे column में, suppose यह मैं पूरा registration numbers दिया हो है, यह पूरा names दिया हो है, ठीक है? अब इसके corresponding मुझे, इनके marks को extract करने है, तो हम लोग इस पूरे function को नीचे drag कर सकते हैं, aa4 के जगब पे, aa5 आ जाएगा, aa6 आ जाएगा, पर एक चीज और change होगा, क्या? यह वाला table array, this table array should remain constant, right? क्योंकि वो drag करो कहीं भी table तो यह ही है, table आपका नहीं change हो रहा है, तो उसके लिए हम इसको क्या करेंगे, absolute करेंगे, clear है, absolute क्यों किया हमने, fnfo जो हमने shortcut सीखाता है, absolute करने का, क्योंकि हम कहीं भी drag करें, my table array remains the same, 2 पर change नहीं होगा न, drag करने से, 2 कैसे change होगा, 2 will not change, तो यह हमने किया, अब suppose अब देखो, मैं इसको drag करेंगे, तो देखो, the table array remains the same, खाली हमनों का lookup value change हो गया, तो यह output क्या आ रहे 89, आयूश का math का marks 89, clear है, करू try, करेंगे발 हो देखो क秒 के डाली हम네, देखो खताओ देखो गल्याव करेंगेक्रा एंबदी lab Kais को मैं इसके मैं किभर है आग, कर वह करी मैं आख किवरताों आग तो यह आया हम लोग का, अब हम लोग करेंगे how to overcome the disadvantage of VLOOKUP and HLOOKUP, उसके लिए we use index match function, ठीक है, यह थोड़ा complicated लगेगे एक बार में, पर ही बहुत easy है, जब तुमनों करने ही लग जाओगे. So basically what is index function, यहाँ पर यह थाइप करके देखते हैं क्या है, it returns a value और a reference of the cell, add the intersection of a particular row and column in a given range, add the intersection of a row or a column. Basically, suppose अब मुझे, यहाँ पर भी need to specify कि हमें second column से values extract करने हैं, right, अब मुझे specify नहीं करना, कौन से column से extract करने हैं, मुझे यह भी नहीं पता, suppose मैं अब बहुत बड़ा table है with suppose, let's say suppose 50 columns, 50 columns, 50 columns इसका क्या मतलब है, अब आप ढूनने जो कि कौन से column से value extract करने है, what should be the number of that column, बहुत time waste होगा, तो ऐसा कुछ करते हैं, जिससे कि हमें math का जो column number है, math का जो column number है, वो भी नहीं specify करना पड़े, clear हो रहे हैं, यहाँ पर हम लोग name नहीं specify करने, name भी look up में, पर index में हम लोग दोनों चीज नहीं specify करेंगे, as in हम लोग name तो करेंगे ही नहीं कि कौन से row से extract हो रहे हैं, हम लोग column number भी नहीं बताएंगे 2 है या 3 है, हम लोग directly डाल देंगे math है, यह वारा चीज clear है, इसके लिए हम लोग को match function भी सीखना पड़ेगा, जो कि हम लोग सीखेंगे, basically index function क्या होता है, एकदम short में समझो, एक particular column और एक particular row का जो intersection होता है, उसका वो output निकाल देता है, एक particular column और एक particular row का जो भी intersection है वो value extract करता है, अब वो null error यादार है, suppose हम लोग column बताते यह, row बताते यह, intersection हो रहा है कहीं भी, तो null error यादा, clear है, तो ठीक है हम लोग index function सीखते हैं, क्या होता है, एकदम पहले basic से करते हैं, suppose मेरा यह देखो, array मतलब की यह पूरा मेरा table आ रहे हुआ, ठीक है, row number, suppose second row number हो गया यह, suppose मेरा आयूश का मुझे math का mark जाना है, तो इस particular पूरे column में, इस particular table में, आयूश कौन से row में है, second row में, column number, अब specify नहीं करोगी column number, तो यहां पे output नहीं आएगा, पर यह brackets में है, यह क्यों brackets में बता रहे हूँ, सबसे पहले देखो, row number बताया हमने, column number क्या बताएंगे, math के लिए, 2 बताएंगे, 2 बताएंगे, खोला, 89 आया intersection, second row, second column का intersection 89, आया value, तो यह हमने किया index function, ठीक है, एक तरीका और है index function का, अगर suppose मुझे सिर्फ इसी एक column से, इसी एक row से, math कौन से column number पे आरे है, वो मुझे extract करने है, समझ रहे हो, इस particular row से, math कौन से column में है, वो extract करने है, तुम खाली यह वाला row बताएंगे, इंदा आरे, row number हो जाएगा मेरा math, क्या फिर रुख जो, better way to explain, suppose यह पूरा मेरा column है, इससे मुझे पता लगाने कि प्रिया कौन से row number में आ रही है, तो हम लिखेंगे हाँ पे, let's say suppose 3, क्या आया, बेसिकली, index function से क्या होता है, you get a value which is there in the cell, हम लोग जब पूरा table select करते हैं and we specify the row number and the column number, तो उसका intersection है वो आया, अगर खाली एक, खाली एक आप column बता रहे हो and row number बता रहे हो, हमने column बताया, row number 3 बताया, तो केक श्रक्ट हो गया प्रिया, similarly अगर आप ऐसे करते हैं, index and यह आपका पूरा row है and suppose मैं बताती 2, math, index function में output is always cell का output, यह cell कहां पे, इस cell का output के है, दो तरीका है, पहली बात तो आप पूरा जब टेबल बता रहे हो, तो उसका row number, column number, वो intersection will be the output, अगर आप एक row select कर रहे हो, column select कर रहे हो, column select कर रहे हो, तो आपको क्या बताना है, row number, और अगर आप एक row select कर रहे हो, तो आपको क्या बताना है, column number, जहां से value extract करना है, अब हम लोग match function जब सीखेंगे, दोनों का साथ में generally use होता है, कभी भी index separately या match function separately use नहीं होता है, वो हम लोग सीखेंगे क्यों, पहले आप लोग इतना करो, इबार try, एकदम basic वादा try करो, पूरा table select करो, और जो भी row number और जो भी column number से output यह वो लिख लो, झाल, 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 इसलिए हम लोग इंडेक्स मैच यूज़ करेंगे. इंडेक्स बहुत कम यूज़ किया जाते है. डिक्षाइ. तुक्या. नेक्स आजोओ माच फंक्षिंट. देखोँ हाँ पे क्या लिखे. इत रेटर्ण से रिल्लिटीफ पोजिशन आप नाइटम. इत रेटर्ण सुर रेलिटीफ पोजिशन आप यूज़ किया अटम. इसका क्या मतलब है? अब सबूज मुझे पता लगाने कि इस पर्टिकिलर कॉलम में प्रिया कौन से रो नंबर पे आ रही है तो हो आउट क्यो जाएगा 3 तो माच फंक्शन का आउटपुट विल बी 3 सबसे वहले हम बताते हैं lookup value हम lookup value बता रहे हैं साक्षी ठीक है lookup value बताया हमने lookup array अब याद रखना in match function lookup array should always be a column or a row it cannot be a table क्योंकि अगर आप table बता दोगे तो क्या बताएगा आपको साक्षी कौनसे row में है या साक्षी कौनसे column में है राइट पर अगर आप बता रहे हो यह वाला पूरा column तो यह बता पाएगा कि कौनसे row में है साक्षी कौनसे row में है साक्षी अब यहाँ देखो exact match less than greater than मुझे क्या चाहिए exact match swell type 0, बन किया 5, 1, 2, 3, 4 & 5 हाँ तो look up वाली तो हमने ऐसी किया था उस समय जब we look up भी किया था अब इसको change करो, देखो 4 हो गया, 6 match function से क्या मिलते है, a row number और a column number, row number कब मिलेगा, जब आप column select करोगे और column number कब मिलेगा, जब आप row select करोगे एक और example देखो look up value, let's say suppose math है और हम लोग का look up array, suppose यह वाला पूरा row है 0 लिखा हमने तो इस पूरे row में math कौन से column में आ रहा है second column में आ रहा है 2 clear है, match function index function से क्या होता था हम लोग पूरा table बताते थे row number, column number, उसका intersection का output या फिर अगर आप एक column बताओगे तो उसका row number बताओगे वहां से output आ जाएगा या फिर अगर आप लोग row बताओगे उसका column number बताओगे तो output आ जाएगा match function में क्या होता है अगर एक column बता रहे हो तो उसका row number आ जाएगा और अगर एक row बता रहे हो तो उसका column number आ जाएगा करके देखो try try करो आपसे कोई भी doubt है तो पूस ते रहना जाएगा जाएगा झाल झाल आया अब देखो हम लोग index और match को कैसा साथ में यूज करेंगे ठीक है तो सबसे पहले index function का output क्या होता है एक particular column cell में क्या है उसका value match function का output क्या होता है row number or the column number index function का input क्या होता है row number or the column number so उस input के जगर पे can we use match function so what will happen यहाँ देखो इस case में आपने पूरा table बताया instead of writing 2 जैसे वो पूछी कि अगर बड़ा table होगा तो math वाल हमनों count करेंगे कौन से column में आ रहे so instead of counting can we use a match function यहाँ पे जिसका output 2 आ जाये हम लोग ने यहाँ पे क्या किया यहाँ पे 2 ही तो लाया था हमने 2 ही तो लाया था so instead of writing 2 can we use a match function यहाँ पे again instead of writing 2 can we again use a match function clear है अब जो करेंगे ना उसे पर ध्यान से सुनना फिर करना index सबसे बहला तो यह पूरा मेरा टेबल आ रहे बन गया अब मुझे बताना है रो नंबर रो नंबर यानि कि यह वाला रो नंबर है तो रो नंबर में हम लोग match function यूज करते हैं अब match function में हमें output चाहिए रो नंबर जब output रो नंबर चाहिए होता है match function में तो हम लोग क्या select करते हैं column select करते हैं column select करते हैं तो look up value हो जाएगा suppose Rhea कि Rhea कौन से रो नंबर में आ रहे हैं ढूंडो ठीक है look up array हो जाएगा यह column ठीक है यह column हम look up exact match हो गया 0 close next again लिखो match function यह इस match function का output क्या होगा बताना Rhea था ना तो यह वाला जो भी row number हो output हो जाएगा जो भी है 6 है again match function में देखो अब हमें क्या बताना है column number index number का हमने row specify कर दिया हमें अब column specify करना है तो उसके लिए वापस हमनों match यू करते है and इसके अंदर when you need to specify when you want the output to be a column number तो आप क्या select करते हो row select करते हो 0 दे दिंगे देखो यहां पे excel में brackets colorful होते है ताकि आपको समझ में bracket close हो रहे की नहीं suppose when I am closing this bracket देखना यह वाला bold हो जाएगा and green green है यह black है so that you don't make mistakes brackets में अब यहां ध्यान दो इसका output आ रहा था 6 रिया को select किया 6 आ रहा है इसका output आ रहा है 2 तो इस पूरे table का 6th row and second column का intersection 88 आ जाएगा output अब दिखना when you change this यह change करने से क्या होगा match function change होगा match function change होगा क्या यह वाला because आपने row इधर बताया था column बताया था आपका row numbers change होते चाहेंगे एक और चीज क्या कर सकते हैं यहां पर हम लोग math के जग़ा पर एक list create कर सकते हैं देखो कैसे करेंगे data tab data validation so यहां पर we can create a list source हम बता सकते हैं यह पूरा क्या होगा देखो English डाला 72 because क्या हो रहा है because क्या हो रहा है यहां पर आपने match function अंदर use की है by selecting this particular cell and this particular cell तो बिन दोनों को जितने बार भी change कर you'll get an output over here कितना flexible हो गया we look up में एक आप particular column बताओगे खली उसी में से values extract होंगे second column बताया second column में से values extract होंगे यहां पर सिर्फ index जब use करो तभी आपको एक particular बताना पड़ेगा सिर्फ match करोगे तो भी एक particular value बताना पड़ेगा पर जब index match match use कर रहे हम लोग तो हम लोग कितने flexibility होके flexibility से हम लोग अपना values खाली change कर रहे है और मेरा output चेंज हो रहे है यह हमनी उसके index match match we can also do index match वो हम लोग कैसे करेंगे पहले इसको करो पहले इसको करो याद रखना कैसे समझते है मेरा बात सुन लो एक बार तब याद रहेगा आपको index का output is the cell cell का output है match का output is the row number or the column number row number का बात है जब आप column select करते हो and column number का बात है जब आप row select करते हो अब index में आपको यह as an input चाहिए तो आप क्या करेंग? अब index में सबसे पहला you are specifying the poora table next you want the row number you want a row number so match function में you are selecting a column to get a row number and again दूसरे में, दूसरे input में क्या चाहिए? column number column number के जग, again we are using match function and उस match function के जग पे आपको column number चाहिए so you will select a row to get the column number अब एक चीज़ और अब भी सुन लो ताके उनों के मन में बैट जाए बात अब मुझे यहां पे हमने क्या क्या था index में प्रिया के जगह पे हमने खाली एक row column बताय था and row number specify किया था याद है row number specify क्या था तो उसका output आगया था same हम लोग यहां करते है we are just selecting a column इस column का I will just want the row number to get the output अब row number कहां से बता सकते है match row number बताने के लिए क्या select करते हो column तो suppose हम लोग का look up value is Ria या फिर यही ले ले लेते है Anush and अब क्या specify करते हो column Anush यह यह example थोड़ा वेग लगेगा कि हमने select किया Anush output भी आगया Anush इसका एक example लेंगे तब और लगा basically समझ आ रहे है index कैसी use होता है match कैसी use होता है करो यह हम लोग का last topic आज का भी किसी थोड़ा heavy topic है हमने आज वैसे जादा function सीखे नहीं है यह जो function हमने सीखा है यह थोड़ा heavy है इस पर sums करेंगे अभी class में तो और clear होगा हलो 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 अज़ा यह जढ़ा यह जढ़ा